दोस्तों जैसे कि आप से भी जानते हैं कि इमली सीरियल में इमली के किरदार को निभा रही सुम्बल तौकीर अपनी बेबाक एक्टिंग और अपनी डैलोग डिलेवरी से दर्सकों को दिवाना बना देती हैं तो वही अभिनेता फैहमान खान भी सीरियल में आरियन सिंग रा वाले हैं और इन दोनों कलकारों के निकलने के बाद ही सेरियल में नए एक्टरों की एंट्री हो रही है जी हां आखिरकार वो कौन से एक्टर है जो सुम्बल तौकीर और फैहमान खान के निकलने के बाद सेरियल में एंट्री करने वाले हैं नहीं जानते तो कोई बात नही आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको उन्ही एक्टरों के बारे में बताएंगे तो चलिए आए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो के जर्ये नमबर वन चत्राली गुपते ये रिष्टे है प्यार के सीरियल का हिस्सा रह चुकी अभिनेत्री चत्राली गुपते अब इमली सीरियल का हिस्सा भी बनने वाली हैं जी हाँ लीप के बाद मेकर्स इमली सीरियल में चत्राली गुपते की एंट्री करवाने वाले हैं मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आपको बता दे कि चित्राली गुपते इमली सीरियल में जनरेशन लीप के बाद सीरियल में लीड एक्टर की मम्मी का किरदार निभाएंगी। हलाकि अभी तक इमली सेरियल में आने पर चत्राली गुप्ते ने ओफिसियली तौर पर अनाउस्मेंट नहीं की है पर सेरियल में इनके आने की अभी पूरी तरह से पुस्ती नहीं हुई है नमबर त्री मेगा चक्रवर्ती बात करे अभिनीत्री मेगा चक्रवर्ती की तो बतादे कि अभिनीत्री मेगा चक्रवर्ती भी इमली सीरियल में आने के लिए सुर्ख्यों में बनी हुई है जीहा सुंबुल तौकीर की इमली सीरियल में छुट्टी के बाद सीरियल में मेगा चक्रवर्ती की ही एंट्री होने वाली है और कहा जा रहा है कि यही इमली सीरियल में लीड अभिनेत्री का किरदार निभाने वाली है बतादे मेगा चक्रवर्ती ने इंडेस्ट्री में कृष्णा चली लंदन और बरी देवरानी जैसे कई सीरियल दिये हैं वही अब ये इमली जैसे बरे सो का हिस्सा बनने की वज़े से और भी जादो सुर्ख्यों में च्छा गई है लिस्ट के चौते नमबर पर बात करते हैं अभिनेता अभिसेक सर्मा के बारे में जो की कुबूल है 2.0 का हिस्सा रह चुके हैं वहीं अब खबरे आ रही हैं कि अभिनीता अभिसेक सर्मा भी इमली सो का हिस्सा बनने वाले हैं पर अभी तक अभिसेक सर्मा के किरदार का खुलासा नहीं हो पाया है तो दोस्तों आप सीरियल में नई एक्टरों को देखने के दिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड है आप हमें अपनी राई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी की दुनिया से जुरी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब सब्सक्राइब करना ना भूले